जो अभी लेटेस्ट न्यूज आ रहा है लोकसभा इलेक्शन के रिगार्डिंग में 2024, तो ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। लगातार बच्चे डाउट पूछते रहते हैं कब तक अनाउंसमेंट देखने को मिल सकता है, तो पॉसिबल है कि 14 या 15 मार्च को ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है कि कब से लोकसभा इलेक्शन हो सकता है 2024 में। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया। तब तक आप लोग अच्छे मन से पढ़ाई करो। कुछ लोग तो स्टडी पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, कुछ लोग तो ये टकटकी लगा के देख रहे हैं कि Chartered Studies कोई मिस्टेक करे ताकि हम 50 कमेंट निगेटिव कर दे। मुझे पता है ना कि वो लोग स्टूडेंट्स हो ही नहीं सकते, वो लोग तो कोई और है, मुझे सब कुछ पता है, लेकिन खैर छोड़ो, लाखों बच्चों का प्यार मिलता है Chartered Studies को। Thank you so much कि आप लोग इतना सपोर्ट करते हो। अब जो, जो सूत्रों से खबर मिल रहा है कि 7 फेज में इलेक्शन हो सकता है लोकसभा का, ये सब चीज नोट करते रहना, जब अनाउंसमेंट आए ना तो एक बार मैच कर लेना। इसके बाद दूसरा सप्ताह में लोकसभा इलेक्शन स्टार्ट हो सकता है, सूत्रों से यह खबर मिल रहा है। और हाँ, एक और जो अपडेट है कि 13 मार्च तक आखिरी दौरा हो सकता है प्राइम मिनिस्टर का, मतलब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का आखिरी दौरा होगा 13 मार्च 2024 को। तो इसके रिलेटेड लगातार मेरे पास बच्चों का डाउट आता रहता है, 20 से 50 बच्चों का अभी आजकल तो डेली आ रहा है डाउट कि कब से अनाउंसमेंट आ सकता है। इस वीडियो को देखने के बाद आपका डाउट क्लियर हो गया। डाउट क्लियर हो गया तो अच्छे मन से पढ़ाई कीजिएगा। 10 से 20 दिन एक्स्ट्रा समय मिल सकता है CA intermediate and CA final वालों को, तो इस चीज का बेनिफिट उठाना है। और हाँ, जब भी, भी न्यू कोर्स में एग्जाम होता है तो पास्ट रिजल्ट को देखा जाए तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। तो 14 या 15 मार्च को लोकसभा इलेक्शन का अनाउंसमेंट आ जाएगा, इसके बाद ही रीशेड्यूल का न्यूज आएगा। जो भी इंफॉर्मेशन शेयर किया हूं ट्रस्टेड मीडिया हाउस के द्वारा सोशल मीडिया पे ऑलरेडी अवेलेबल है, आप लोग चाहो तो इतना सर्च करके आप लोग देख सकते हो, मीडिया पे ऑलरेडी अवेलेबल है सोशल मीडिया। बाकी आप Chartered Studies का वीडियो देख लेते हो तो इतना कुछ देखने का जरूरत नहीं है, क्योंकि Chartered Studies सही इंफॉर्मेशन हमेशा सबसे पहले प्रोवाइड करता है। जैसे ही अनाउंसमेंट आता है सबसे पहले Chartered Studies आप लोगों को वीडियो बना करके इन्फॉर्म कर देगा। इसके लिए करना क्या होगा, अभी से चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे सीए रिलेटेड एक भी अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। तो प्लीज स्टूडेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हाँ, कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। वीडियो के लास्ट में छोटा सा डिस्क्लेमर दे दे, जब तक आईसीएआई नहीं बोलेगा कि रीशेड्यूल हो गया तब तक आपको किसी के बात पे बिलीव नहीं करना। आप लोग अभी जो शेड्यूल है उसी के हिसाब से पढ़ाई को कंटिन्यू रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।